आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV. हम प्रियदर्शी देवानांप्रिय सम्राट अशोक की 2326वीं जयंती मना रहे हैं और इस जयंती के उपलक्ष्य में कितने महान थे सम्राट अशोक, बौद्ध धम्म में के प्रचार और प्रसार में उनका कितना अहम भूमिका रही, पूरे आशिया ही नहीं पूरी दुनिया में ये जो मानवतावादी धम्म है जिसमें प्रज्ञाशील करुणा बताई है उन्होंने कैसे पहुंचाया। और ये विशाल संस्कृति जो है भारत में दिखती है, बड़े-बड़े मंदिर दिखते हैं, गुफाएं दिखती है, अजंता से लेके एलोरा तक, सांची के स्तूप से लेके बौद्ध गया टेम्पल तक, वैसे उसका निर्माण प्रियदर्शी सम्राट अशोक ने किया और पूरे विश्व में देश का नाम रोशन किया। ऐसे ही प्रियदर्शी सम्राट अशोक की जयंती है और उनके जीवन पर, उनके कार्य पर चर्चा करने के लिए दो महानुभाव इस वक्त हमारे स्टूडियो में हैं। पहले है Ashok Jambhulkar जी, जो आकाशवाणी मुंबई तथा नागपुर के सीनियर उद्घोषक रहे हैं, रंगकर्मी है, लेखक है, निर्देशक है और सम्राट अशोक इनके जीवन पर एक महानाट्य का निर्माण उन्होंने किया है और देश भर में उसके प्रयोग भी है। और दूसरे है Satyajeet Maurya जी, जो मौर्य वंश के, ना केवल सम्राट अशोक के जीवन के, पूरा मौर्य वंश जो है इसके एक अभ्यासक है। अनेक प्रकार के उनके ग्रंथ और उनकी किताबें उस पर आने वाली है और उस पर एक अच्छी समझ रखते हैं। आप दोनों महानुभावों का AWAAZ INDIA TV में बहुत बहुत स्वागत।
जय भीम।
सत्यजीत जी, एक बहुत बड़ा नाम है प्रियदर्शी देवानांप्रिय सम्राट अशोक, जो मौर्य वंश से आते हैं, आ, लेकिन देखा जाता है कि उनके लाइफ पे तो बहुत बात होती है, हम लोग नाटकों में देखते हैं या सीरियल्स में देखते हैं या किताबों में भी पढ़ते हैं, तो उनकी एक लाइफ स्टोरी हमें दिखाई देती है। लेकिन उन्होंने जो काम किया या फिर एक राजा के तौर पे जिन्हें धम्मराजिक कहा जाता है, आ, उस तौर पे उनके जो ठोस काम रहे उस पे बहुत प्रकाश नहीं डाला जाता है, ऐसा क्यों?
आ, प्रश्न ऐसा है कि जहाँ तक सम्राट अशोक का जो इतिहासकार है या उनके संदर्भ में जितने ही लोगों ने लिखा हुआ है, उनको विशेष रूप से किसी मकसद से बोलो या षड्यंत्र के तहत बोलो, उनको बदनाम करके रखा हुआ है। बदनाम इन सेंस कि ये कहा गया कि सम्राट अशोक ने जो है न्यानो भाइयों को पिटवा दिया।
जबकि वास्तविक सत्य यह है कि नयानो भाई उनको नहीं है। अगर हो गए अगर हो गए तो हमको वो संदर्भ दे दो, हम उसको स्वीकार लेंगे। लेकिन नयानो भाई उनको थे, इस संदर्भ में किसी प्रकार के कोई हमको संदर्भ अभी तक मुझे मिले नहीं। जो सम्राट अशोक के आ, के साम्राज्य और उनके नीतियों के ऊपर में जो मैंने काम किया, लगभग साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा किताबों को छान कर मैंने सम्राट अशोक के क्या बोलते कि सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक, महिला सशक्तिकरण, उसके बाद में रक्षा नीति, इंटरनेशनल क्या बोलते कि relations and also the political प्रभाव, मीन्स राजनीतिक दुनिया के ऊपर में उनका राजनीतिक प्रभाव कैसे रहा। तो ये नयानो वाली जो जो कहानी आती है भाइयों को पिटवा दिया करके, यह हमको अभी तक जो है इसके ठोस आर्कोलॉजिकल एविडेंस नहीं मिलते हैं। जो भी चीज़ें हमको जो सम्राट अशोक के आर्कोलॉजिकल एविडेंस के माध्यम से, शिलालेखों के माध्यम से जो हमारे पास में जानकारी आती है उनके परिवार के संदर्भ में, वहाँ नयानो भाइयों का कहीं उल्लेख नहीं है। दूसरी बात आ जाती है, कलिंग वार किया उन्होंने, कई लोगों को क्या बोलते कि हत्या कर दी, एक झूठी बात है। कलिंग वार हुआ, there is no doubt at all, लेकिन वो युद्ध था, वो युद्ध था। कलिंग वार का क्या, किस कारण हुआ, किस कारण हुआ, कारण कोई हमको नहीं बता पा रहा है कि उन्होंने उस कलिंग को ऊपर में क्या बोलते कि आ, के साथ में युद्ध करने की क्यों आवश्यकता पड़ी, क्या कारण रहा। तो ये चीज़ें जो है हमारे सामने में नहीं आती है। तो कुल मिला के भारतीय इतिहास, भारतीय इतिहासकार की बात अगर किया जाए तो बाबा साहब के दृष्टिकोण से देखा जाए तो बाबा साहब ने बहुत क्लियर बोला है क्रांति प्रति क्रांति में पृष्ठ क्रमांक 149 से लेके 151 तक कि मैं भारत के इतिहास को मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। जिस रीति से लिखा गया है ये बिल्कुल अनुचित है, बरोबर है। तो मौर्य और बाबा साहब की एक स्पेशल बात है शब्दों के अंदर में कि बाबा साहब ने मौर्य काल नहीं बोला, एक स्पेशल है, उन्होंने मौर्य बौद्ध काल ये शब्द यूज किया है। और मौर्य बौद्ध काल लिखते हुए उन्होंने ये भी बोला है कि मौर्य बौद्ध काल के ऊपर में मैं लिखने के लिए जा रहा हूँ, लेकिन मुझे संदर्भ नहीं मिल रहे, इसके ऊपर मैं अध्ययन करने की आवश्यकता है। और फिर उसके बाद में वो ब्राह्मणवाद के ऊपर में प्रहार करना शुरू कर देते हैं, बराबर। तो दो जो भ्रम भातिया है जनमानस के अंदर में कि लोग बोलते हैं कि सम्राट अशोक जो था थे वो चंड था, उसके बाद में बोलते कि कुरूप था, तो ये तो कहीं पे भी हमको नहीं मिलता है। ये सारे जो शब्द जो हमको मिलते हैं ये उन इतिहासकारों को के किताबों में मिलते हैं जो जिनको सम्राट अशोक पसंद नहीं था, या ये मान लो कि सम्राट अशोक एक विश्व सम्राट, एक मान क्या बोलते कि मानवतावादी, मानवतावादी सम्राट जो विश्व में सबसे उन्नत सम्राट रहा, चमकता सितारा रहा, ये शब्दों के वजह से उनको प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि ऐसा सम्राट उनके इसमें नहीं मिलता।
चक्रवर्ती राजा।
तो ये सारी प्रॉब्लम तो फिर इसको इनको बदनाम कैसे किया जाए? भाई बदनाम किए बगैर तो प्रभुत्व तो हमारे वर्ण का तो प्रभुत्व तो बढ़ेगा नहीं, तो किसको न किसको तो बदनाम करना ही पड़ेगा। तो फिर क्या करो, तो न्यानो भाइयों को पिटवा दिया, फिर कलिंगवार में इतना नरसंहार कर दिया, फिर बाद में वो कुरूप था, वो चंड था। भाई शिलालेख में प्रियदर्शी लिखा हुआ है, जबकि कुरूप और चंड कहीं लिखा हुआ नहीं है, कहीं लिखा हुआ नहीं है। ये उनको एक बदनाम करने की एक साजिश थी और है।
बिल्कुल बिल्कुल। अशोक जी, मैं आपकी तरफ आऊँगा। आपने भी बहुत इस पे रिसर्च किया है, स्टडी की है कि कहाँ तक सम्राट अशोक उनके जीवन के आखिरी काल में गए थे, संदर्भ मिलते हैं उसके। जब आप ये ड्रामा कर रहे थे तब ये सारे प्रश्न तो उद्भव होते हैं, क्योंकि जैसे कि सत्यजीत सर ने कहा कि उस काल में तो हम थे ही नहीं, जो भी है सारा का सारा जो तथ्य सामने आते हैं किताबों के ज़रिए उस पर है। तो ये जो बात है, शिलालेखों पे देवानांप्रिय की उल्लेख है, शिलालेखों पे प्रियदर्शी का उल्लेख है, चंडाशोक जो कंसेप्ट है इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
भाई ने जो बताया वो बात बिल्कुल सही है कि तत्कालीन इतिहासकार जो थे, कलम हमारे हाथों में नहीं थी, कलम उन लोगों के हाथों में थी जो लिखना पढ़ना जानते थे। यहाँ का वो पसमांदा समाज जिसमें लिखने की कोई आ, उनको इजाज़त ही नहीं थी, तो लिखा किसने? उन्होंने लिखा, ब्राह्मणों ने लिखा, उस वक्त के तथाकथित इतिहासकारों ने लिखा और पूरी गड़बड़ियाँ वहाँ से शुरू हुई। और उस गड़बड़ियों को लेकर आज तक इतिहासकार, वर्तमान इतिहासकार भी अगर को कुछ नहीं, ज़्यादातर इतिहासकार अशोक को गलत ही बताते हैं, काला बताते हैं, नाटा नकटा बताते हैं, नाक चिपका हुआ बताते हैं।
हम्म।
तो ऐसा बचा बताने के पीछे उनकी जो मानसिकता है, परंपरावादी मानसिकता जो है कि एक अच्छे इंसान को बदनाम कर दो, वो ज़िंदगी भर बदनाम होता रहेगा। अशोक ऐसे नहीं थे हमारे हिसाब से, क्योंकि हमने जब खोजा, हमने बहुत सारी किताबों में किताबों का अध्ययन किया। 2000 ईस्वी सन 2000 में अक्टूबर महीने में महासूर्य करके एक महानाट्य आया था सुनील रामटेके जी का। उसके बाद हमने सोचा कि सम्राट अशोक के ऊपर नाटक आना चाहिए, क्योंकि शिवाजी महाराज के ऊपर जाणता राजा नाटक था।
जानता राजा आ चुका था, हाँ।
तो मैं और हबीर अंगार ई सर एक दिन संविधान चौक में बैठे और सर को मैंने कहा कि सर आप लिखिए, तो उन्होंने कहा नहीं आप लिखिए। मैंने कहा नहीं, आपका इतिहास के ऊपर पकड़ है, आपका अभ्यास है, आप लिखिए। उन्होंने लिख कर दिया मुझे। वो नाटक तकरीबन सात साल लगे लिखने के लिए, क्योंकि ज़माने भर की इतिहास की किताबें, भारतीय इतिहासकार पर और विदेशी इतिहासकार, उन सब का अध्ययन किया गया। और उस अध्ययन के बाद सर ने जो एक ड्रामा लिखकर मुझे दिया, वो सर का अभ्यास था अंग्रेजी साहित्य के ऊपर और ज़्यादातर शेक्सपियरियन शैली में वो लिखते थे, तो पाँच-पाँच पेज का एक एक डायलॉग था। मैं कहा सर ये पाँच पेज का डायलॉग तो नहीं चल पाएगा। वो पूरा का पूरा ड्रामा मैंने रीराइट किया, मैंने अपने शब्दों में पूरा ड्रामा रीराइट किया और फिर वो शो हमारा 2010 में हुआ। लेकिन हमने जो अशोका बताया हमारे रंगमंच पर, उनके जन्म से लेकर उनके मृत्यु तक, वो कहीं पर किसी भी, अभी जो पिछले दिनों कोई उत्तर भारत का इतिहासकार है उसने बहुत गलत लिखा था अशोका के बारे में, हमने उसको भी जवाब दे दिया वहाँ पर कि अशोका वैसे नहीं थे आप जैसे बता रहे हैं, आप तो अपनी सोच परंपरावादी सोच है उस ढंग से हमको बदनाम कर रहे हैं। लेकिन हमारा अशोका जब रंगमंच पर पेश होता है, यानी ज़ीरो मिनट से स्टार्ट होकर तीन घंटे तीस मिनट तक वो नाटक चलता है, पब्लिक उठती नहीं है, और उस मिनट से ज़ीरो मिनट से तीन घंटे तीस मिनट तक वो नाटक पूरा अशोका के ऊपर है और पूरी अशोका की वो जितनी भी अच्छी बातें हैं, धम्म से लेकर उनकी राजनीति से लेकर उनका संरक्षण विभाग से लेकर सारी की सारी बातें उसमें बताई गई है।
ये जो है, ये कहा जाता है कि आपने जैसे उल्लेख किया कि नाटा था, काला था। अगर हम उनके माता-पिता के बारे में देखें तो बिंदुसार जो थे वो बहुत ही ऊंचे चौड़े राजा थे, जो राजा होते हैं, और उनकी माता को उन्होंने इसलिए पटरानी बनाया था क्योंकि वो विश्व के सबसे सुंदर स्त्री थी। जब माता-पिता इतने सुंदर हैं तो फिर इतिहासकार अशोक के बारे में ऐसा कैसे लिख सकते हैं कि वो नाटा था, काला था?
वो लिखेंगे ना, वो इसलिए भी लिखेंगे क्योंकि अशोका की महत्व, अशोक जो महत्वपूर्ण था पूरी दुनिया के लिए, वो उनको मान्य नहीं था। अशोक का, का बड़प्पन उनको मान्य नहीं था कि अशोक दुनिया में बड़ा हो जाए। बहुत से लोगों ने ऐसी मिट्टी डाल दी थी उसके ऊपर, लेकिन आज इंडिया में कहीं पर भी खोजो, भारत में ज़मीन के अंदर दबी हुई सारी की सारी चीज़ें ऐसे उबल कर बाहर आ रही है और पूरा अशोका का मटेरियल है। कहाँ तक छुपाओगे? जितने भी चैत्य, विहार या बड़ी बड़ी गुफाएं हैं उसमें वही चीज़ है, तो वो अशोका का बनाया हुआ मटेरियल है। और आप कहते हो कि अशोक गलत था, नहीं, बाप इतना सुंदर, माता इतनी सुंदर, तो बच्चा ऐसा बर्बाद क्यों निकलेगा?
सत्यजीत जी, कुछ नीतियों के बारे में बात नहीं होती है। जैसे आपने जिक्र किया था आ, उनकी जो परराष्ट्र नीति थी, क्योंकि स्तंभालेख पे हमें दिखता है, स्पष्ट रूप से लिखा है कि मेरे पड़ोसी राज्यों, आप मुझे शत्रु ना समझे, आप अपना मित्र समझे, आप मुझसे डरे नहीं, मैं आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। ऐसा कोई राजा विश्व में दूसरा कोई दिखता है आपको?
जहाँ तक मेरा जो अध्ययन का जो परिप्रेक्ष्य है, इसके अंदर में, विश्व के अंदर में तो मुझे कोई नहीं दिखाई दिया। इसलिए एज ए will जो साहब है वो बोलते हैं कि सितारों में अगर कोई चमकता सितारा होगा तो अशोक होगा। ऐसा क्यों बोला है? और यही बात उन लोगों को खटकती है, उन लोगों को खटकती है, क्योंकि ऐसा कैसे बोल सकते कि इसके सिवाय हो ही नहीं सकता करके। तो इनके इतिहास के अंदर में अगर पुराणों में जाते हैं तो कोई राजा ही नहीं दिखता अशोक का कंपैरेटिव, बरोबर है। तो it is clear कि अशोक जो थे इनकी जो नीतियाँ थी, मैं सामाजिक तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ, फिर बाद में आगे आऊँगा। अगर सम्राट अशोक के संपूर्ण शिलालेखों का हम सही मायने में अध्ययन करते हैं और शब्दों को अगर उठा लेते हैं, शब्दों के अर्थ अच्छी तरह से हम ट्रांसलेट करते हैं, तो सम्राट अशोक के शिलालेखों के ऊपर में वर्ण व्यवस्था के जो चार वर्ण है ये शब्द नहीं दिखेंगे, नंबर वन। नंबर टू कि उनके शिलालेखों के ऊपर में आपको शत्रु और शत्रुता जैसे शब्द नहीं मिलेंगे, जबकि इनके वेदों के अंदर में शत्रु और शत्रुता के जैसे शब्द पूरे साहित्य भरा पड़ा हुआ है, उनके इसमें नहीं मिलेगा। उसके बाद में वो क्योंकि भारत जो है शुरुआत से शुरुआत से मल्टी रिलीजन्स रहा है, मल्टी क्या बोलते हैं सेक्ट्स रहा है ये, है ना, कोई भी यहाँ पे एक कल्चर की हुकूमत नहीं चली, यहाँ पे बहुत सारे संप्रदाय के लोग रहे। तो सम्राट अशोक के समय में चार प्रमुख संप्रदाय थे। एक था श्रमण, जिसको हम बौद्ध बोलते हैं, फिर बाद में आता है तुम्हारा जैन निग्रोध, जिसको उस समय में बोला करते थे, उसके बाद में आ जाता है आजीवक और उसके बाद में आता है ब्राह्मण। तो ये चार संप्रदाय के सिवाय पांचवा संप्रदाय का उल्लेख उनके शिलालेखों में हमको दिखाई नहीं देता। जातियों के शब्द तो दिखाई नहीं देते। और इसी बात को लेके मैं ये नहीं दावे से कर सकते बाबा साहब ने कहा, लेकिन बाबा साहब ने बहुत क्लियर बोला है अपने क्रांति प्रतिक्रांति में। बाबा साहब ही नहीं, बहुत सारे लोग हैं, इन्होंने बोला है कि सम्राट अशोक के समय में विवाह के लिए किसी प्रकार के कोई बंधन नहीं थे। मीन्स कोई भी पुरुष हो कोई भी नारी एक दूसरे से विवाह कर सकते थे। आज वर्तमान में क्या है कि पर्टिकुलर एक कास्ट अपने ही जाति के अंदर में विवाह कर सकते हैं। इसका यह अर्थ हो गया कि हम जातियों के बंधन में बंधे हुए हैं। उस समय में ये चीज नहीं थी, कोई भी किसी से विवाह करते थे। इसका ये अर्थ हो गया कि सामाजिक स्तर के ऊपर में अगर देखा जाए तो सम्राट अशोक का जो क्या बोलते कि महाभारत, वो तो महाभारत था, उसको नकली <laughs> महाभारत खड़ा करती वो बात अलग है। साम्राज्य जो है ये पूरी तरह से कास्टलेस था, ये एक बात हो गई। अभी अगर हम आर्थिक स्तर पे आ जाते हैं तो आर्थिक स्तर पे जैसे कलिंगम साहब है, इनका नाम तो आप सभी लोगों ने सुना ही हुआ है। कलिंगन साहब ने तक्षशिला का जो उत्खनन किया तो उसके अंदर में उनको तीस हजार करोड़ चांदी के सिक्के मिले, बराबर है। तो वो उनका रिजर्व बैंक था, है ना। वर्ल्ड के अंदर में पहला रिजर्व बैंक अगर की है ना, आज के शब्द में बता, उस समय में कोषागार वगैरह बोलते होंगे, लेकिन आज हमको वर्तमान में बात करनी पड़ेगी। तो उस समय में पहला रिजर्व बैंक उन्होंने स्थापित किया तक्षशिला। तो ऐसे बहुत सारे रिजर्व बैंक है उनके। दूसरी बात कि ये तीस करोड़ हो गया, सौ करोड़ सोने के सिक्के ये भिक्षु संघ को दान देने की बात आती है हमारे सामने में।
और चौथी बात ये, तीसरी बात ये है कि उस समय में साउथ कोरिया या नॉर्थ कोरिया नहीं था, उस समय में ओनली फॉर कोरिया था। तो उनको भी तीस हजार पाउंड सोना और पचास हजार कास्ट देने के प्रमाण वो साउथ कोरिया में उपलब्ध है, बराबर है। और ऐसा अगर हम इन सारे क्या बोलते हैं कि सोने के सिक्के के और चांदी के सिक्के का अगर मूल्यांकन आज के वर्तमान में निकालते हैं तो 500 ट्रिलियन डॉलर्स के ऊपर में तुम्हारी अर्थव्यवस्था जाती है। इसलिए सम, अपने जो डॉक्टर अमर्त्य सेन जो है बोलते कि दुनिया के ऊपर में 35% इनवे क्या बोलते कि निवेश था सम्राट अशोक। और एक आम आदमी की, की जो महीने की जो इनकम थी, कमाई थी, आमदनी थी, ये सात लाख बासठ हजार हुआ थी। मीन्स इसके ऊपर से आप एवरेज निकालो जीडीपी कैसे रहा होगा, मीन्स घर का उत्पादन कितना रहा होगा। तो ये बहुत बड़ी बातें जो है ये आपको अमर डॉक्टर अमर्त्य सेन के बुक में इवन दो कि डेवलपमेंट एज ए क्या बोलते हैं कि फ्रीडम, एक अमर्त्य सेन की बुक है, उसमें अंदर में एक चैप्टर है सम्राट अशोक और कौंडिल्य करके, मीन्स जिसको हम चाणक्य बोलते हैं, एक चैप्टर लिखा है उन्होंने। वहाँ पे सम्राट अशोक के नीतियों की अर्थव्यवस्था की उनकी जो नीतियों को उन्होंने सार्वभौमिक नीतियाँ बोला है, मीन्स यूनिवर्सल नीति बोला है, यूनिवर्सल नीति थी ये, कोई है ना पर्टिकुलर इंडिया के परिप्रेक्ष्य में या उनके साम्राज्य के परिप्रेक्ष्य में नहीं, यूनिवर्सल नीति थी बोलते। और जो कौंडिल्य था ये बहुत संकीर्ण आदमी है बोलते, ये संकीर्ण है, ये चातुर्वर्ण व्यवस्था का क्या बोलते कि आ, समर्थक था, पुरस्कार करता था इसका।
पुरस्कर्ता था।
ये सारी चीज़ें उन्होंने अमर्त्य सेन में ये सारी बीती बातें रखी है। शिक्षा शिक्षा के नीति में अगर बात किया जाए सम्राट अशोक की, डॉक्टर अल्तेकर करके है, ये बहुत बड़े विद्वान हो चुके हैं और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के एचओडी भी रहे हैं। इन्होंने अपना ancient the ancient education system एक बुक लिखा हुआ है, बहुत बड़ा बुक है वो, उसके अंदर में बोला है उन्होंने कि सम्राट अशोक के पीरियड में 67% लोग ये हायर एजुकेटेड थे। हायर एजुकेटेड टुडे अगर आप आज अगर वर्तमान में भारत की अगर हायर एजुकेशन का अगर निकालोगे तो 2-3% निकलेगा या 10% निकलेगा, उस समय में 67% लोग थे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अशोक जी, आ, धार्मिक रूप में सम्राट अशोक को देखा जाता है कि उन्होंने पूरे एशिया में अपितु पूरी दुनिया में बुद्ध धम्म का आ, जो है झंडा फहराया और उसका प्रचार प्रसार और अंतिम क्षणों तक आ, वो भिक्षु रूप तो नहीं था लेकिन भिक्षु जैसे जीवन उन्होंने उन्होंने जिया और प्रचार किया। तो ये जो प्रचार की भावना उनमें आई, क्या वास्तव में वो कलिंग युद्ध के बाद ही आई या उसके पहले उनके पास कुछ बुद्धिज्म का सार था या कोई उनके बौद्ध भिक्षु गुरु थे या कहीं से बौद्ध संस्कार उन पे आए थे?
इतिहास की किताबें पढ़ने के बाद ज़्यादातर यानी पाली की हो या फिर बुद्धिस्ट लिटरेचर हो, उसमें तो ज़्यादातर उल्लेख आता है कि कलिंग के युद्ध के बाद ही उनमें वो परिवर्तन आया।
जी।
और हमने कैसा कि अब भाई ने बहुत बड़ी बड़ी किताबें लिखी है, हम नाटक वाले हैं, हम अपने हिसाब से उन सारी चीज़ों को एडजस्ट करते हैं कि कलिंग युद्ध से लौटने के बाद, हमारा एक दृश्य है कि कलिंग युद्ध से लौटने के बाद सम्राट अशोक अपने महल में बैठे हैं झरोके के पास और उनको वो सारी चीज़ें रिमाइंड होती है। युद्ध भूमि पर जो हुआ, इंसान कितना भी क्रूर है, कुछ भी है, लेकिन कहीं तो भी मन में एक छोटा सा बच्चा रहता है उसके, वो उसको उनको वो सारी चीज़ें रिमाइंड होती है कि वहाँ पे लोगों के साथ जो युद्ध हुआ, मरते हुए लोग, वहाँ पे वो चीख पुकार, वो उनको रिमाइंड होती और वो आ, एक भ्रमिष्ट अवस्था में आ जाते हैं। हमने लिया वो सीन, हमको चाहिए था उस ढंग से। तो वो वहाँ पर ये करते हैं कि वो बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाते हैं कि मुझे कोई तो बचाओ, कोई तो बचाओ, क्योंकि वहाँ से आने वाले युद्ध भूमि से उठकर लोग आ रहे हैं, उनको ऐसा आभास होता है। चिल्लाते हैं वो कि मुझे बचाओ, कोई तो बचाए, कोई तो बचाए। ऐसा करते तीन चार बार बोलते और ज़मीन पे ऐसे धप से गिर जाते हैं। जैसे वो गिरते हैं वैसे ही दूसरे तरफ से बुद्धं शरणं गच्छामि की एक ध्वनि आती है, ऐसी ऊपर उठती हुई वो आवाज़ आती है और यहाँ से सम्राट अशोक ऐसे उठते हैं, उनको बहुत अच्छा लगता है वो कि समथिंग कुछ तो भी नया है। वो उठते हैं और अपना जो प्रहरी रहता है उनका, उसको कहते हैं कि जाओ वो कौन है देखो, यहाँ बुला कर लेकर आओ। तो वो जाते हैं, प्रहरी जाता है और उस श्रामणेर को लेके आता है जिसका नाम नैग्रोध है। इतिहासकार या मेधनकर जी के बुक में वो जो लिखा है कि नैग्रोध ये जो है वो सुसीम का बेटा है, ऐसा लिखा है। तो हम, है ना, हमने वही संदर्भ लिया, सुसीम का बेटा है। जब भाइयों में युद्ध हुआ, ऐसा कहते हैं कि भाइयों में युद्ध हुआ तो सुमन कुमारी जो थी सुसीम की मिसेस, वो जंगल में निकल जाती है और एक नैग्रोध पेड़, यानी जिसको हम वड़ का पेड़ कहते हैं, उसके छाया में उसकी डिलीवरी हो जाती। वहीं पर रहने वाले भंते उपगुप्त उस बच्चे को बड़ा करते हैं और बच्चा श्रामणेर बनता है। बच्चा स्टेज पर आता है, यानी महल में आता है और महल में आने के बाद वो सीधा सिंहासन पर बैठ जाता है और कहीं नहीं बैठता। और वहाँ पर फिर तथा यानी अशोक कहते हैं कि मुझे आप बचाइए इन सारी इसमें से, और फिर वो श्रामणेर नागरोध उनको सारी बातें बताते हैं। उसमें हमने अपमाद वग्ग की एक गाथा लिए है और वो गाथा को पढ़ने के बाद वो कहते हैं कि मैं आपकी शरण में आया हूँ। अशोका कहते हैं नैग्रोध को, मैं आपकी शरण में आया हूँ। तो नैग्रोध कहते हैं राजन मेरी शरण में नहीं, तथागत बुद्ध की शरण में, जहां आपको सुख शांति और समाधान मिलेगा। और उसके बाद में वो दृश्य आता है, दुनिया का वो दूसरा धम्म चक्र प्रवर्तन जो हमने हमारे नाटक में दिखाया है, और वो ज़मीन ली है हमने पाटलिपुत्र की।
यही संदर्भ में है, इतिहास को हम देखते हैं चंद्रगुप्त मौर्य तो वो जैन पंथ के थोड़े से नज़दीक थे।
Yes yes no doubt.
Nigantha संप्रदाय,
बिल्कुल, आ, उनकी मृत्यु भी उसी संस्कार से हुई। तो ये बात कहना कि कलिंग के बाद ही सम्राट अशोक को बुद्धिज्म का परिचय होना या बुद्धिज्म की तरफ आकर्षित होना, इस बात में कितनी सच्चाई लगती है?
देखिए कि सम्राट अशोक की जो माँ थी उनका नाम था धर्मा, जिसको सुभांद्री बोलते थे। सुभांद्री सुभांद्री वो इसलिए बोलते थे क्योंकि वो दिखने में बहुत सुंदर थी, वो टोपन नाम था।
सुभद्रांगी,
और जो धर्मा थी ये शाक्य कुल की थी और बुद्ध की क्या बोलते कि प्रबल अनुयायी थी, उपासिका थी। तो निश्चित ही बचपन से सम्राट अशोक के ऊपर में जो संस्कार पड़े होंगे वो माँ के माध्यम से बुद्धिज्म के ही आए होंगे और हंड्रेड परसेंट आए होंगे। इसका दूसरा मैं आपको रेफरेंस दूंगा कि सम्राट अशोक की प्रथम पत्नी देवी थी, वो विदिशा से, ये सब जग जाहिर है। She was the follower of the Buddha और उसका जो कुल था वो शाक्यान कुल था। देवी ने आज भी आप अगर उज्जैन जाते हैं तो वैश्य टेकड़ी करके है, शायद अशोक जी भी जानते होंगे, ये उसने निर्माण किया है और अशोक ने उसको हेल्प किया है, बराबर है।
बराबर है।
इसका मतलब कि अशोक कलिंग के पहले ये बुद्धिज्म को ही फॉलो करता था, नॉट ओनली फॉर दी क्या बोलते कि वो वैश्य टेकड़ी को ही उन्होंने सहयोग नहीं किया, तो बल्कि जब राज्यपाल करके उनको नियुक्त किया गया उज्जैन के अंदर में, तो जाते ही उन्होंने खगोल विज्ञान का, विज्ञान का यूनिवर्सिटी बनवाया। उसके एविडेंस आपको आज भी विक्रमादित्य यूनिवर्सिटी है वहाँ पे मिलेगी। देवी का जो विवाह हुआ वो सौंदर्य करके एक गांव है उज्जैन से लगभग पंद्रह किलोमीटर दूरी पे, उसको बोलते हैं कि राजा के विवाह की किला बोलते हैं उसको, तो वहाँ पे उसको हो गया। तो कुल मिला के अगर सारी बातें हम देखते हैं तो सम्राट अशोक के ऊपर में बुद्धिज्म के ही संस्कार थे स्टार्टिंग में। कलिंग युद्ध के बाद में क्या हो जाता है कि उनको बहुत पश्चाताप हो जाता है कि मैंने क्या कर लिया है। तो पश्चाताप तो उन्हीं में होगा जिनके अंदर में बुद्ध गुण हो गए,
यस,
बरोबर है। जिनके अंदर में महाभारत के गुण हो गए तो उनको पश्चाताप नहीं होगा, क्योंकि महाभारत के अंदर में कोई पश्चाताप वाली बात नहीं है। पश्चाताप जो है ये बुद्धिज्म सिखाता है, अपने गलतियों को सुधारने की बात ये बुद्धिज्म सिखाता है। तो जिस प्रकार से जो उनको पश्चाताप हुआ, ये मैंने क्या कर दिया, तो उसके बाद में वो रियल प्रैक्टिस में आते हैं कि अभी ये प्रैक्टिस करो तुम, राजाश्रय देते हैं और अभी प्रैक्टिस करो सील समाधि प्रज्ञा की। तो ये जो कहना है कि सम्राट अशोक बाद में कलिंग के बाद में उन्होंने क्या बोलते कि बुद्धिज्म को स्वीकारा, इट इज टोटली रॉन्ग. आपको उनके फैमिली बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा।
माँ कौन थी? तो माँ तो बुद्ध की क्या बोलते कि अनुयायी थी, तो माँ के माध्यम से बेटे के ऊपर में आज भी संस्कार उसी के माध्यम से आते हैं। आज भी अगर घरों में देखोगे तो, तो माँ को उसको कोई भलती संस्कार थोड़ी देने वाली, वो तो बुद्ध के संस्कार देने वाली है।
बिल्कुल अशोक जी, कुछ कहना चाह रहे हैं आप?
हाँ हाँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि बुद्धिस्ट किताबों में हमें एक संदर्भ मिलता है और वो संदर्भ ये है कि तथागत बुद्ध के काल में कुछ शाक्यों में अनबन हो गई और वो शाक्य निकलकर पिप्पली ग्राम आ गए, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। पिप्पली ग्राम आए और वो पिप्पली ग्राम के फिर मौर्य कहलाने लगे, यानी मौर्य ये ओरिजिनली शाक्य है।
बिल्कुल। अ, मैं आपको इसी संदर्भ में पूछना चाह रहा था कि अ, जैसे हम वास्तव में आज की दुनिया में देखते हैं कि अ, कोई अगर डॉक्टर है तो अपने बच्चों को डॉक्टर बनाना चाहता है, कोई अगर इंजीनियर है अ, वो इंजीनियर बनाना चाहते हैं। जो बोलते हैं कि हम बुद्ध के अनुयायी है, जो लोग बोलते हैं हम बाबा साहब के अनुयायी है। अगर किसी का व्यापार है तो लगता है कि उसकी पुत्र और पुत्री उस सीट पर बैठे। सम्राट अशोक पहले ऐसे सम्राट हो गए जिन्हें ऐसा नहीं लगा कि मेरा बेटा सम्राट होना चाहिए, मेरी बेटी सम्राटी होनी चाहिए। उन्होंने धम्म को दान कर दिया और भिक्षु भिक्षुणी बना के ऐसा उदाहरण जो है विश्व में दूसरा नहीं देखने को मिलता। इस पर आप क्या कहेंगे?
उसका एक शब्द है, पाली भाषा में भी आता है और बुद्धिस्ट स्टडी में भी आता है, वो शब्द है दायाद। हमने हमारे नाटक में भी लिया है कि भंते उपगुप्त कहते हैं कि, यानी सम्राट अशोक कहते हैं कि आ, सबसे बड़ा दानी कौन? तो मैं सबसे बड़ा दानी हूँ क्या? उपगुप्त से पूछते हैं तो कहते नहीं, आप सबसे बड़ी बड़े दानी नहीं हैं, तो क्या करना चाहिए? तब वो कहते हैं कि जो राजा या जो व्यक्ति अपने बच्चों को या बेटी या बेटे को शुद्ध धम्म में प्रवज्जित कर, यानी हमेशा के लिए धम्म को दान दे दे, वो सबसे बड़ा दायाद कहलाता है। और ये पूरी दुनिया में कहीं पर भी कितने भी राजाओं का इतिहास पढ़ लीजिए, सिर्फ और सिर्फ अशोका में ही मिलेंगे। अशोका के ही चरित्र में वो दो पात्र मिलते हैं जिनका नाम है महेंद्र और संघमित्रा। मैं एक मिनट लूंगा कि मैंने इतिहास की बहुत सी किताबें पढ़ी, भारतीय नाटककार की बहुत सी किताबें पढ़ी, तो एक इतिहासकार, एक हिंदी के बहुत बड़े लेखक हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा उनका, उन्होंने अशोका पर एक नाटक लिखा और उस नाटक में, अब उनकी पढ़ाई कहाँ तक, मैंने कहा कि कमज़ोर बुद्धि के लोग होते हैं, उन्होंने संघमित्रा और महेंद्र को अशोका के भाई बहन बताया है। अब ये पता नहीं उन्होंने कहाँ से खोज के लाया है। तो ये सारी बदमाशियाँ वर्तमान में भी चल रही है और उस वक्त भी चल रही थी।
बिल्कुल, बदमाशियों का जिक्र हुआ सत्यजीत जी, बहुत बड़ी बड़ी बहुत बड़ी बदमाशियाँ ये भी है कि पूरा जब इतिहास हम लिखते हैं तो द्रोणाचार्य को बहुत बड़ा गुरु माना जाता है और महाभारत में जो संदर्भ है, लेकिन अशोका को इस तरह से, क्योंकि तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला, ये सारी यूनिवर्सिटी अगर सम्राट अशोक नहीं होते तो इस देश में नहीं होती।
नहीं, वो बहुत आवश्यक है।
उनको कभी शिक्षा का गुरु या शिक्षा देश में लाने वाला नहीं कहा जाता, इसका क्या कारण होगा?
देखिए, इसमें एक बात है, मैं स्पष्ट बोलता हूँ।
अभी वशिष्ठ की बात चल रही है, लेकिन सम्राट अशोक की बात नहीं होती।
हाँ हाँ मैं आपको बता रहा हूँ कि चंद्रगुप्त के साथ में एक पात्र जुड़ जाता है चाणक्य का, तो वो जो है बराबर है, आप समझ गए ना, वो जो वर्ण का जो अपना प्रभुत्व रखते हैं ब्राह्मण वर्ग का, वो लोग चंद्रगुप्त को नजीक करते हैं, लेकिन अशोक को नहीं करते। इसका कारण है क्योंकि अशोक के साथ में कोई ब्राह्मण पात्र नहीं है, वो हमेशा उनको नीचा दिखाएगी, क्योंकि अशोक की बात आ जाएगी तो वो कल्याणकारी राज्य की बात आएगी, समता की बात आ जाएगी, उसके बाद में बंधुत्व की बात आ जाएगी। और चंद्रगुप्त के साथ में अगर कौटिल्य को छोड़, जोड़ देते हैं तो ब्राह्मणों का अपना एक प्रभुत्व जनमानस के ऊपर में कि देखो चंद्रगुप्त को बनाने वाला वो ब्राह्मण था, लेकिन अशोक को बनाने वाला कोई नहीं है, अशोक स्वयं बना। ये चीज है, ये इसलिए अशोक को आने नहीं देंगे। बुद्धिस्ट जो हिस्टोरिकल किंग्स है इसको आगे नहीं आने देंगे। अभी ये शिक्षा की बात कर रहे हो, ये जितना भी उन्होंने स्तूपा बनवाया है, 84 हमारे को इतिहास में पढ़ने को मिलती है किताबें, इट वाज द उस समय का ये पूरा शिक्षा केंद्र थे। इसके अंदर में सिर्फ मात्र आपको क्या बोलते कि आ, त्रिपिटक की शिक्षा नहीं दी जाती थी। इवन दोस्त कि सम्राट अशोक का जो महल है, जो अशोकाराम करके पटना में पाटलिपुत्र में, उसके काफ़ी एविडेंस मिल चुके हैं, आर्कोलॉजिकल एविडेंस। तो इसको बनाने वाले जो है ना महास्थविर इंद्रगुप्त थे। ये मैं नहीं कर रहा हूँ, अपना बौद्ध संस्कृति करके एक बुक है राहुल सांस्कृतिक की, उसके अंदर में लिखा हुआ है। मीन्स उस समय में, अशोक के समय में जो बौद्ध भिक्षु थे वो मात्र त्रिपिटकधारी नहीं थे, बल्कि उनके पास में एकेडमिक एजुकेशन भी था। ये जो स्तूपा बनाने वाले हैं, जो पिलर्स बनाने वाले थे, ये पूरे इंजीनियर्स और किन लोगों ने बनवाया तो बौद्ध भिक्षुओं में। तो बौद्ध भिक्षुओं का एक जो आधुनिक पार्ट है, इंजीनियरिंग का बोलो, मेडिकल का बोलो, उनकी जो शिक्षा रही, तो ये पार्ट तो हमारे पास में आता ही नहीं। हमारे पास में तो सिर्फ त्रिपिटक ही आ जाता है और उनके विभिन्न प्रकार के जो निकाय है वो आती है। लेकिन अशोक के इवन तो जो कश्मीर के अंदर में वो केसर करके एक आती है ना, वो केसर का भी जो अफगानिस्तान से जो रोप लाके वहाँ पे जो बुनने वाला, वो भी बौद्ध भिक्षु था। उनका नाम मुझे याद नहीं है, लेकिन आपको क्या बोलते हैं कि गूगल में मिल जाता। तो बौद्ध भिक्षुओं को जो देखने का हमारा जो दृष्टिकोण है कि बस भाई ये त्रिपिटक वाले हैं, ये पंचशील त्रिशरण वगैरह है और परित्राण पाठ, ये गलत है।
परित्राण पाठ वाले।
अशोक के ऐसे ही देखा जाता है, लेकिन अशोक के समय में जो बौद्ध भिक्षु थे ये इंजीनियर भी थे, ये आर्किटेक्चर भी थे।
लेकिन आधुनिक युग में तो ऐसे ही देखा जाता है,
बहुत सारे जो गुफाओं में उनके नाम भी मिलते हैं। आज भी कानेरी गुफाओं में जाओ तो बौद्ध भिक्षुओं के नाम मिलते हैं कि ये किसने डिज़ाइन किया करके। तो एक पार्ट बहुत बड़ा है। तो हमारे कहने का मेरा इतना ही है कि जो चौरासी हजार जो स्तूप बनवाए अशोक के पीरियड के अंदर में या उनके बाद में भी बनाए गए होंगे, तो ये सारे के सारे शिक्षा केंद्र थे। मैं गुरुकुल की जो बात करते हैं वर्तमान के अंदर में कि Gurukul system was very excellent, बहुत बढ़िया थी। भाई गुरुकुल सिस्टम में वेदों में ही लिखा हुआ है, ब्राह्मणों के सिवा कोई नहीं जाता था वहाँ पे, दूसरे को एंट्री भी नहीं मिलती थी, जाते ही नहीं थे।
सामान्य लोग तो जाते ही नहीं।
अगर गुरुकुल सिस्टम बहुत बेहतर होती या तुम्हारा वेद बहुत बेहतर होते या वैदिकिज्म बहुत बेहतर होता, तो बुद्ध के काल में जो कुछ, अ, क्या बोलते कि सोलह जनपद के जो राजा महाराजा थे उनको बुद्ध के शरण में जाने की आवश्यकता नहीं होती। अशोक को जो है या बुद्ध को अपना धम्म बताने की जरूरत नहीं थी, वो वेदों को ही फॉरवर्ड कर दिए रहते। उसके बाद में अशोक के बाद में जितने भी राजा अपना बुद्ध के बाद में महापरिनिर्वाण के बाद में भी राजा हुए अशोक तक, अगर उनको वेद बहुत अच्छा होता तो उनको भी जो है बुद्ध की शरण में नहीं जाते, उन्होंने तो वो वेदों को ही फॉरवर्ड कर दिया होता, आगे चला गया। अशोक के लिए अगर चंद्रगुप्त मौर्य की बात करते हैं, छोड़ो अशोक को, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने भी वेदों को नकारा है, क्योंकि जितने भी मौर्य राजा हुए इन्होंने वेदों, वेदों, वेद के माध्यम से या उनके वेद नीति के माध्यम से राज तिलक नहीं किया। निश्चित रूप से चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो जैन थे और जैन थे। बिंबिसार उनका, बिंदुसार जो उनके फादर थे अशोक के, he is a follower of the Ajivika, Ajivika, और Ashok he was a follower of the Shramana परंपरा। ये तो ये तीनों परंपरा श्रमण परंपरा की है, वेदों से वैदिक परंपरा से इनका कोई लेन देन ही नहीं है।
वैदिक परंपरा की नहीं है।
तो वैदिक परंपरा के अंदर में समता, स्वातंत्र, बंधुत्व की अगर कोई विकास हुआ होगा किसी काल के अंदर में, तो उसके हमको थोड़ा सा एविडेंस बता दो, हम उसको स्वीकार लेते, हमको क्या प्रॉब्लम है।
अशोक जी, मैं आपके तरफ आऊँगा। ये ये कहते हैं कि एक बड़े बड़े आरोप तो बहुत है कि सौ भाइयों को मारा, फिर इतना रक्तपात अशोक ने, और सबसे बड़ा आरोप सम्राट अशोक पर यह किया जाता है इतिहासकारों का कि सम्राट अशोक की बुद्धिज्म को एक्सेप्ट करने की बात या फिर धम्म के प्रचार के लिए पुत्र और पुत्री को भेजने के बाद उनका जो कमांड था वो धीरे धीरे कमज़ोर होता गया और उनके कमांड को कमज़ोर होने के वजह से देश में परकीय आक्रमण बढ़ा और उन्हीं के वजह से देश के बाहर के जो आक्रमणकारी थे इस देश में हावी हुए। ये इतिहास में सम्राट अशोक पर दोष लगाया जाता है, इसके बारे में क्या कहेंगे?
आ, हमने जो पढ़ा है उसमें एक चीज़ ये है कि आ, उनकी जो सबसे लास्ट बीवी थी तिस्सरक्षिता, तिस्सरक्षिता ये निघंट संप्रदाय से थी और उसे अच्छा नहीं लगता था बुद्ध धम्म।
और इतिहास में एविडेंस भी मिलते हैं कि महाबोधि को नष्ट करने का उसका षड्यंत्र उसी ने रचा था और कुणाल की आंखें निकालकर उसे मार डालने का षड्यंत्र भी उसी का था। ये दोनों षड्यंत्र सफल नहीं होते, क्योंकि अशोक का जिस दिन बुद्ध धम्म का स्वीकार करते हैं उस दिन से इस देश में के वो सारे भिखारियों की दुकानदारी बंद हो जाती है। जिनको फ्री में खाने को मिलता था, सब कुछ मिलता था, वो बंद हो जाता है। और ऐसे इसमें अशोका चले जा, निकल निकल पड़ते हैं बुद्ध धम्म के मार्ग पर। और इसलिए ये बाकी जो लोग हैं, जिसको हम उत्पाती लोग कहेंगे, है ना, तो ये उत्पाती लोग बाकी लोगों के संपर्क में आकर, बाकी राजाओं के संपर्क में आकर अशोक का साम्राज्य नीचा दिखाने के लिए, ढीला करने के लिए अपने काम में लग जाते हैं। लेकिन बावजूद इसके अशोका की मृत्यु तक और जैसे कुणाल की आंखें निकालने के बाद वो हमने एक सीन भी लिया है हमारे नाटक में कि अशोका कहते हैं कि भाई तुम अब राजा बन जाओ, तो कुणाल कहते कि नहीं, मेरी दोनों आंखें नहीं है, मैं राजा नहीं बनूंगा। ये हमने लिया है हमारे नाटक में हमारे हिसाब से, क्योंकि वो इतिहास की, बुद्धिस्ट इतिहास की किताबों में नमूद है, इसलिए हमने वो लिया है। तो वहाँ पर संप्रति को राजा बनाया जाता है। और सबसे लास्ट में जो एक सीन आता है हमारे नाटक में कि जिस वक्त अशोका को पता चलता है कि बोधि वृक्ष को नष्ट करने का षड्यंत्र किसका है और कुणाल को खत्म करने का षड्यंत्र किसका है, तो उस वक्त वो उनका लास्ट ऑर्डर होता है कि देहदंड का, जो तिस्सरक्षिता को दिया जाता है। मैं थोड़ा सा भटक गया था, फिर से उसी रास्ते पर आता हूँ कि जैसे ही बाहरी राजा अशोका का बूढ़ा होते चले जाना, उनके पास राधा गुप्त जो हमारा एक पात्र है नाटक का, और खल्लाटक ये पात्र, खल्लाटक पात्र तो बहुत पहले निकल जाता है, हमने उसको ख़त्म कर दिया, लेकिन राधा गुप्त अंतिम समय तक उनके साथ होते हैं। लेकिन जैसे जैसे वो बूढ़े होते जाते हैं, बाहरी आक्रमणकारी या फिर अंतर्गत यानी राजा के राज्य में रहने वाले वो षड्यंत्रकारी कारी लोग हावी होते चले जाते हैं। और लास्ट में अशोका निकल जाने के बाद उनकी कई पीढ़ियों के बाद हम देखते हैं कि बृहद्रथ की हत्या होती है पुष्यशृंग मित्र के माध्यम से, और यहाँ पे वो मौर्य खत्म हो जाते हैं।
बिल्कुल।
तो ये अंदर अंतर्गत जो भे, घर के भेदी, घर का भेदी लंका ढाए, ये भिखारी लोगों के वजह से अशोका का साम्राज्य नष्ट हुआ वहां पर।
बिल्कुल, दो बातें हैं इसमें, क्योंकि इतिहास में इसकी भी जानकारी है कि सम्राट अशोक बौद्ध धर्म में जाने के बाद या उसके प्रचार प्रसार में लग जाने के बाद भी उन्होंने अपनी चतुरंग सेना को वैसे ही रखा था, उसमें कुछ भी कमजोरी नहीं थी। लेकिन जैसे अशोक जी कह रहे थे कि अंतर्गत जो कलह है, इसमें कितना रोल है ब्राह्मणिज्म का?
इसमें हाँ, इसमें प्रॉब्लम कैसे है कि अशोक को कुल मिला के पांच वाइफ थी।
हाँ।
और असंग मित्रा जो है उसको कोई किसी प्रकार की संतान प्राप्ति नहीं हुई थी, उन्होंने चारुवाकी को दत्तक लिया था और चारुवाकी का आज भी स्तूप काठमांडू में है, तो हिस्टोरिकल हो गया। तो चार वाइफ के जो चार पुत्र थे, बरोबर है, तो परिवार का अपना एक वाद रहा, बरोबर है कि मेरा बेटा राजा बनेगा, तो ये हर परिवार में आज भी चलता है, बराबर है, ये एक कारण है।
राजा बनेगा।
और दूसरी बात कि निश्चित रूप से अगर सम्राट अशोक ने आपका सारा दाना पानी कम कर दिया है, आपके वर्ण व्यवस्था में जो आपका जो प्रभुत्व दिखाई देता है उसको पूरी तरह से खत्म कर दिया है, तो उस प्रतिभा क्या बोलते कि प्रभुत्व को फिर से रिवाइव करने के लिए आप भी उटपटांग काम करोगे, ये बिल्कुल निश्चित लगा हुआ है। लास्ट स्टेज में क्या हो जाता है कि सम्राट अशोक पाटलिपुत्र में है, दूसरी एक जगह है कुम्हारल ऐसे कुछ तो भी नाम है उसका, I went from this place, हाँ, तो वहाँ पे थे और उनको एक पात्र के अंदर में आधा आंवला दे दी गया, तो आधा आंवला दे दिया गया तो निष्कर्ष यही निकलता है कि सम्राट अशोक का जो साम्राज्य है अभी आधा रह गया।
Rajendra Nagar में है।
इसका मतलब कि उसके समय में संप्रति जो था, जयलोक जो था वो कश्मीर का राजा बन गया, उसके बाद में जो वीरसेन था वो अफगानिस्तान लेके चला गया। संप्रति जो थे ये जैनियों को उसको क्या बोलते कि जैन अशोका करके उनको एक उपाधि दी गई है। और फिर बाद में Dasharath is a proper person, is a proper person, बराबर है, हाँ, आगे बढ़ा, नो डाउट।
Dasharath proper person, yes. Ashok के काम को दशरथ ने आगे बढ़ाया।
तो ये पारिवारिक एक वाद रहा, फिर बाद में राजनीतिक उटपटांग भी रही, ये मूल कारण है उसके अंदर में। जो चीज है उसको स्वीकारना चाहिए, क्या बोलते हैं, प्यार से कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन Ashok he was a great. Ashok के पीरियड में हमको 39 इयर्स उन्होंने जो कुछ राज किया उसके पीरियड के अंदर में या 185 बीसी तक अगर विदेशी आक्रमणकारियों के कोई हमले हुए होंगे भारत के अंदर में, आज के भारत के परिप्रेक्ष्य में या उस भारत के परिप्रेक्ष्य में सम्राट अशोक के, तो उनके नाम हमको गिना दो, हम उसको भी स्वीकार कर लेंगे। लेकिन 185 बीसी तक किसी प्रकार का कोई विदेशी आक्रमण यहाँ पे हुआ नहीं। वो अपना क्या बोलते कि सिकंदर आया था, चंद्रगुप्ता मौर्य ने उसको सिंध नदी से उसको उधर भिजवा दिया वापस, और बे, बे, बेबोलियन जाके वो अपना मर गया, बराबर है। ये बहुत सिंपल। दूसरी एक बात बड़ी महत्वपूर्ण बोली, रक्षा नीति के बारे में मैं बताऊंगा। सम्राट अशोक ने कलिंगवार किया और वहां पे धौली में उन्होंने शिलालेख खड़ा कर दिया कि भाई ये इसमें इतने मरे उतने उतने। यही बात वो जो है अब कांधार का जो शिलालेख है शाहबाजगढ़ी, जिसके ऊपर में धम्म विजय करके उसको जाना जाता है उस शिलालेख को, उसमें पश्चाताप, कलिंग युद्ध का पश्चाताप लिखवाते हैं कि, कि कलिंग युद्ध के अंदर में इतने मर गए, कलिंग युद्ध में इस प्रकार की मानव हानि हुई, इस प्रकार का ये हो गया है, मेरे पर भरोसा रखो, मेरे पर विश्वास रखो, आपका सुखी होगा, दुख नहीं दूँगा करके। तो उन लोगों को भी समझाते हैं, बॉर्डर के लोगों को, कि देखो कि अगर आपने गड़बड़ी की तो कलिंग होगा, कलिंग होगा। तो इसका ये अर्थ हो गया कि सम्राट अशोक ने अपनी सेनाओं को निशस्त्र नहीं किया था, उनके पूरे शस्त्र जो है उन्होंने निकाल नहीं थे, बल्कि जितनी भी बॉर्डर एरियाज थी, सीमाएं थी, वहाँ पे उनकी फौज जो है तैनात थी।
एक आखिरी दौर में हम इस चर्चा के, और ये दोनों के लिए कॉमन मेरा प्रश्न है कि आज के दौर में हम देखते हैं, हम इतिहास की बात कर रहे हैं, सम्राट अशोक को देवानाम प्रिय क्या कहा गया, प्रियदर्शी कहा गया, उनचालीस सालों तक कंटिन्यू राज करने वाला आ, राजा शायद ही भारत में कोई होगा, आधुनिक काल में भी और उसके बाद में भी। आ, ऐसे राजा जो है आ, इनको ये कहा जाता है कि इतिहास से बिल्कुल गायब कर दिया जाता है। और छोटे-छोटे राजा जिनको वो चूर 200 किलो का भाला था, ऐसा घोड़ा था, जिन्होंने 10 साल भी राज नहीं किया, उन राजाओं का मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन चाहे महाराष्ट्र की परिप्रेक्ष्य में देखेंगे, बहुत छोटे-छोटे राजाओं को देश का राजा कहा गया। हम राजस्थान के राजाओं की बात करेंगे तो सिर्फ जो कुछ छोटे से प्रांत के राजा थे उनको भी चक्रवर्ती कहा गया। हम मध्य प्रदेश के बारे में बात करेंगे, वहाँ पे भी जो छुटपुट छोटी सी भूमि के लिए जो लड़े या फिर घर के कलह में जो भाइयों के भाइयों के साथ ही युद्ध किया, उनको भी पराक्रमी राजा कहा गया। लेकिन सम्राट अशोक को दूर किया गया इतिहास से, उनके पराक्रम को छिपाया गया। इसका क्या कारण था?
इसका मूल कारण यही है कि अगर सम्राट अशोक को अगर हम जीवित कर लेते हैं और उनकी प्रशंसा करते हैं तो बात बुद्धिज्म की आ जाएगी, सीधी बात बुद्धिज्म की आ जाएगी, और जो प्रभुत्व है एक वर्ण का वो पूरा डाउन हो जाएगा, वो डाउन हो जाएगा।
सही है।
अशोक को लेके ये जो प्रभुत्व वाले लोग हैं, अपने वर्ण के ऊपर में जो अपना गर्व करते हैं, उनको मालूम है कि अशोक अगर बाहर आ जाएगा ऊपर में तो हमारा प्रभुत्व नीचे जाएगा। ये बात मैं भी नहीं कह रहा हूँ, ये क्रांति प्रतिक्रांति में बहुत सारी बातें बाबा साहब ने लिखी है, मैं भी नहीं, डॉक्टर डी के भांडारकर है वो भी बोलते हैं, डॉक्टर क्या बोलते हैं अल्तेकर, बाबा साहब को छोड़ो, ये दोनों ब्राह्मण बोलते हैं। इवन दो कि डॉक्टर अल्तेकर साहब वो बोलते हैं कि ब्राह्मणों को अगर छोटी मोटी अक्ल होती तो इन्होंने विश्वविद्यालय बनाए होते, इनको अक्ल होती तो विश्वविद्यालय बनाए होते, इनको अक्ल नाम की चीज़ नहीं है करके वो लिखा है द एंसेंट एजुकेशन सिस्टम के अंदर में। और अशोक की बहुत बड़ी उन्होंने प्रशंसा की, तो ये बातें नहीं आएगी। अशोक के समय में महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए उन्होंने क्या पॉलिसीज थी वो सामने नहीं आएगी। महिलाएँ उस समय में किसी से भी विवाह कर सकती थी। आज महिलाओं जो है भारत के अंदर में जो महिलाएँ हैं, 80% महिलाएँ किचन में है, उनके ऊपर में किचन की जिम्मेदारी है, पति की जिम्मेदारी है, बच्चों की जिम्मेदारी है। इन सारे ब-, जिम्मेदारी से महिला जब तक मुक्त नहीं होती उसका सशक्तिकरण नहीं होगा। अशोक ने इसके लिए जो रेसिडेंशियल जो बनवाए थे कॉम्प्लेक्स, जिसको हम स्तूपाज बोलते हैं, संगाराम बोलते हैं, इन सारे बच्चों को डाल दिया उसके अंदर में, और महिलाओं को जो है अपने बच्चों की जिम्मेदारी से मुक्त कर दिया। It is the policy of the empowerment of the womens, it is the great. और ये पॉलिसी आज भी आप चले जाओगे पूर्व एशिया के अंदर में, आप क्या बोलते हैं कि साउथ कोरिया, बहुत सारी जगहों पे ये पॉलिसीज मिलेगी। तो ये जो हमारे जो गला फाड़ फाड़ के जो महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, तो महिला सशक्तिकरण के पहले हमको ये देखना पड़ेगा कि महिलाओं के ऊपर में जिम्मेदारी कितनी है। वो घर की जिम्मेदारी, पति की जिम्मेदारी, बच्चों की जिम्मेदारी। पति अच्छा हो तो ठीक है, पति, पति अगर ठीक ना हो तो फिर पति की भी जिम्मेदारी। तो ये सारी जिम्मेदारी से उसको मुक्त करना पड़ेगा। और मुक्ति के लिए उन्होंने अशोक ने जो पॉलिसीज बनाया था कि सारे बच्चों को रेसिडेंस में डाल दो, विनयशील भिक्षुओं के माध्यम से उनको शील सदाचार पढ़ाओ, उसको प्रज्ञावान बनाओ, उनको चरित्रवान बनाओ। और जब तक मनुष्य चरित्रवान बनेगा नहीं तब तक कोई भी नेशन जो है डेवलप होगा नहीं। ये पॉलिसी है अशोक की, और ये पॉलिसी की आवश्यकता आज वर्तमान में भारत को नहीं पूरे विश्व में होनी चाहिए।
बिल्कुल, सम्राट अशोक की जो पॉलिसी थी, जिस तरह से उनकी, अ, परराष्ट्र नीति थी, उनकी एजुकेशन पॉलिसी, वुमन एम्पावरमेंट की पॉलिसी, और जिन्हें धम्मराजिक कहा जाता है, धम्म मार्ग पर चलने वाला राजा कहा जाता है, उनकी ये जयंती हम हर्षोल्लास के साथ मना रहे हैं, क्योंकि, अ, इस देश का इतिहास प्रियदर्शी देवानाम प्रिय सम्राट अशोक के बिना बिल्कुल हम नहीं लिख सकते, ना इस इतिहास को याद कर सकते हैं। अ, आप दोनों Ashok Jambhulkar जी और Satyajeet Maurya जी, आपने वक्त निकाला और इतिहास के झरोखे से हमने देखा और हमारे प्रेक्षक भी सम्राट अशोक को समझने की कोशिश कर रहे हैं। आप दोनों का बहुत बहुत आभार।
नमो बुद्धाय, जय भीम जी।
आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV।